हलो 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 दोफतों आज हम बात करते हैं सैमसंग एशिक्स का लोग कैसे खोलते हैं कॉम्बिनेशन फाइल के दवारा तो सबसे पहले हम ओर्डिन को में जाते हैं और हम कॉम्बिनेशन फाइल लगाते हैं एपी यह देखो जी यह यह मैंने डाउनलोड गरके रख्यों यह है कॉम्बिनेशन फाइल इसको हम फ्लैस पे लगा देते हैं अब दो मिट लगेंगी तैम लगता है अब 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 कर दो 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 आएँ यह फाइल डाउलोड हो अपलोड होरी है और इन में इसमें दो तिन मिन का टाइम लग जाता है अब यह मुबाइल को मैंने पहले ही डाउनलोड मोड में कनेक्ट कर रख्थ है इसमें कंपोर्ट फाइल शो हो रहा है यह लोग यह हमारी फाइल सेलेक्ट हो गई है यह देखे जी कंप्रेस में डेस्टोप पे कि यह नेट कॉम्बिनेशन अब हम इसको फ्लैस करते हैं स्टार्ट करते हैं यह यह कॉम्बिनेशन अफेसी यह अच्छी तरह से A600G DxU4A यह U4 बिनरी है इसमें जी अब मेरे पास में मुवाइल को देखाने के लिए आज मेरे पास में कैमरा नहीं है इसलिए मैं आपको मुवाइल की फोटो नहीं देखा पा रहा हूं अब बाकि आप इससे करोगे आपका सेट ओके हो जाएगा यह- 내가 सेसे में अपको हूं घएगग अब कि यह दो लो दिया है यह हमारा पास हो गया है कॉंबिनेशन फाइल है फ्लाइस हो जुकिए अब एक टीव इनरी मोबैल में ओन हो रहा है अब मोबैल को ओन होने में समय लग रहा है थोड़ा सा कि यह ओन हो गया अब इसमें एफ में जाएंगे कि सैटिंग में गए कि सैटिंग में हमने इसका यूएस्पी डिवंग ओपन करते हैं यह आपको देखनी रहा कि यह यह देवलेफर मौड उपन होगे होगे हो गया जी अपर आ इस कि अ ओड़को देर प्रोवस्ण में ग्रहा है यह लो इसमें जब हम देवले प्रोवस्ण में इस निया चुनिक्ष निक अनलोकिंग उसको हमने अनेबल कर देना है कि अनेबल करने के बाद में हम वापिस इसको स्वीच आफ कर देंगे मुबाइल को और इसको फिर से दुबारा से फिर डाउनलोड मोड में लेके आएंगे अच्छी अच्छी है अजया है के रोजि मैं इसको दोफ़ार डाउनलोड में लिए तो इसमें अब अफ़र पी लॉग स्टेटर्स बस्टोब हो गया है तो अब हम इसको फुल फलाइस फाइल से दुबारा से हम प्लाइस करेंगी तो यह तो हमारी कॉंबिनेशन फाइल दी इससे हमने फिलाइस किया सुन सब दो हमारीErवेनिवेल होती है यह होती है इसे फिलेश करेंगे उसको मैंने डाउड़ करके रखा हुआ है यह यह कैया है तो हम यह को करते हैं मिये एश च्छहीव ुआ जी है यह मैंने डाउम्लोड करके रखा है रहाम इसको सेलीट हरी तो है पी पर हमने के लिक किया तो एकुपी इसमें सेल्क्ट करेंगे एफी कि अब इसमें दो तीन में लग जाते हैं इस फाइल का लोड होने में तब तक करना परेगा । झाल झाल गुटीध बजब हमने की जुटीध इया हुआ है कर दो अब लोड यह लोड हो चुकि हम अब बील सेलेक्ट करते हैं इसमें बील पे कलिक करते हैं अब सीपी पर जाते हम जी सीपी इसमें सेलेक्ट करते हैं अब सीएसी में जाते हैं अब सीएसी में हम सीएसी और होम सीएसी इसमें से जो मर्जी हम यूज कर सकते हैं तो अब हम इसको हमारी फाइल सेलेक्ट हो गई है अब इस पे हम प्लैस करते हैं स्टार्ट करते हैं यह हमारी फाइसी स्टार्ट हो गई है और अब कुछ ही समय में हमारा मोईल ओन हो जाएगा और लोग खुल चुका होगा इसका झाल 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 यह लोजी यह हमारा फलेश कंप्रेट हो चुका है और के साथ भी हमारा उमाईल अनलोग भी हो चुका है तो धन्यवाद झाल झाल झाल